हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Arvind Lecturer में। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना लेते हुए बढ़ते हैं पेपर की तरफ। तो आज का पेपर है हाई स्कूल का गणित का। इसका पूर्णांक सत्तर है, समय तीन घंटे, जो निर्धारित समय है वो लिखने के लिए तीन घंटा ही है, पढ़ने के लिए पंद्रह मिनट है। चलिए पेपर की तरफ चलते हैं। इसका पहला क्वेश्चन है जिसमें सभी खंड करने हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सह अभाज्य संख्याओं का युग्म है? पहला चौदह पैंतीस, दूसरा अट्ठारह पच्चीस, तीसरा इकतीस तिरानवे, चौथा बत्तीस बासठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विघात समीकरण three x square minus four x बराबर जीरो के मूल का गुणनफल है जीरो, चार बटा तीन, माइनस चार बटा तीन या तीन बटा चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समरूप त्रिभुजों की विशेषताएं होती हैं, उनकी संगत भुजाएं समानुपातिक होती हैं, संगत कोण बराबर होते हैं, उपयुक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉस साठ अंश कॉस तीस अंश माइनस साइन साठ अंश माइनस साइन तीस अंश का मान है zero, second option under root तीन बटा दो, थर्ड ऑप्शन एक बटा दो, फोर्थ ऑप्शन एक। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है? फर्स्ट ऑप्शन माध्य, सेकंड ऑप्शन बहुलक, थर्ड ऑप्शन माध्यिका, फोर्थ ऑप्शन मानक विचलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो बिंदुओं के निर्देशांक माइनस आठ कामा जीरो तथा जीरो माइनस आठ है, इन बिंदुओं से बने रेखाखंड के मध्य बिंदुओं के निर्देशांक होंगे। तो इसमें चार ऑप्शन हैं। फर्स्ट ऑप्शन माइनस चार zero, second option zero minus चार, थर्ड ऑप्शन चार माइनस चार, थर्ड ऑप्शन माइनस चार माइनस चार। दूसरा क्वेश्चन, सभी खंड कीजिए। द्विघात समीकरण two x square minus four x plus तीन बराबर जीरो का विविक्त कर ज्ञात कीजिए और फिर मूलों की प्रकृति ज्ञात कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि पंद्रह कॉट ए बराबर आठ हो तो साइन ए और सेक ए का मान ज्ञात कीजिए। यदि दो समरूप त्रिभुजों का क्षेत्रफल क्रमशः एक सौ इक्कीस वर्ग सेंटीमीटर तथा दो सौ उन्यासी वर्ग सेंटीमीटर हो तो इनकी संगत भुजाओं का अनुपात बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी बंटन का माध्य सोलह और बहुलक तेरह हो तो बंटन की माध्यिका ज्ञात कीजिए। तीसरा क्वेश्चन है जिसका का सिद्ध करना है कि अंडर रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये का मान ज्ञात करना है जिसके लिए ये एक्स प्लस टू आई बराबर दो, आठ एक्स प्लस ये वाई बराबर चार के अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए चित्र में P S upon S Q बराबर P T upon T R है तथा पी एस टी बराबर कोण पी क्यू आर है, सिद्ध कीजिए। त्रिभुज पी क्यू आर एक समद्विबाहु त्रिभुज है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक चालीस सेंटीमीटर ऊंचे शंकु के छिन्नक के वृत्ताकार सिरों की त्रिज्या अड़तीस सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर है। शंकु के छिन्नक की तिरछी ऊंचाई ज्ञात कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें सभी खंड करने हैं तो इसका पहला क्वेश्चन है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका एल्गोरिथम का प्रयोग करके दो सौ बहत्तर और एक हज़ार बत्तीस का एच सी एफ ज्ञात करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्रिभुज ए बी सी की भुजा बी सी पर एक बिंदु डी इस प्रकार है कि कोण ए डी सी बराबर बी सी ए है, सिद्ध कीजिए सी ए स्क्वायर बराबर C A B dot C D. Next question, पाँच सेंटीमीटर लंबी रेखाखंड खींचिए और इसे दो अनुपात तीन में विभाजित कीजिए, दोनों भागों को माप कर लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि कॉट थीटा बराबर सात बटा आठ हो तो one plus sine theta one minus sine theta बटा one cos theta minus one minus cos theta का मान निकालिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पांचवा है, इसमें भी सभी प्रश्न करने हैं। तो इसका पहला क्वेश्चन है, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ हो। क्वेश्चन, बिंदु फोर माइनस सिक्स बिंदु ये माइनस सिक्स टेन और बी तीन माइनस आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड को किस अनुपात में विभाजित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्रिज्या 4.2 सेंटीमीटर वाले धातु के एक गोले को पिघलाकर त्रिज्या 6 सेंटीमीटर वाले एक बेलन के रूप में ढाला जाता है, बेलन की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित सारणी 35 नगरों की साक्षरता दर प्रतिशत में दर्शाती है, माध्य साक्षरता दर ज्ञात कीजिए। साक्षरता दर परसेंट में 45 से 55, 55 से 65, 65 से 75, 75 से 85, 85 से 95। फिर नगरों की संख्या 3, 10, 11, 8, 3। नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी खंड करना इसमें भी है। का दो संख्याओं के वर्ग का अंतर 180, छोटी संख्याओं का वर्ग बड़ी संख्याओं के 8 गुना है, दोनों संख्याओं को ज्ञात कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, दी गई आकृति में छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, जहां ये बी सी डी भुजा 14 सेंटीमीटर का एक वर्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 4 सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त पर 6 सेंटीमीटर त्रिज्या के एक सकेंद्रीय वृत्त के किसी बिंदु से एक स्पर्श रेखा को खींचने रचना कीजिए और उसकी लंबाई माप कर लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी स्कूल की कक्षा यक्स की 51 लड़कियों की ऊंचाई एक सर्वेक्षण किया गया है और निम्नलिखित आंकड़े प्राप्त किए गए हैं। ऊंचाई सेंटीमीटर में 140 से कम, 145 से कम, 150 से कम, 155 से कम, 160 से कम, 165 से कम। लड़कियों की संख्या 4, 11, 29, 40, 46, 51। माध्यिक ऊंचाई ज्ञात कीजिए। सभी खंड करना इसमें भी है। सातवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित समीकरणों के युग्म को रैखिक समीकरण के युग्म में बदलिए। तो इसमें क्या करना है, दस upon x plus y plus two upon x minus y बराबर चार, पंद्रह अपान एक्स प्लस वाई माइनस पाँच अपान एक्स माइनस वाई बराबर दो, अथवा तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु वर्षों में का व्युत्क्रम अब से पाँच वर्ष पश्चात के आयु के व्युत्क्रम के तीन एक बटा तीन है, उसकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बहुमंजिल भवन के शिखर से देखने पर एक आठ मीटर ऊंचे भवन के शिखर और तल के अवनमन कोण क्रमशः तीस और पैंतालीस हैं। बहुमंजिल भवन की ऊंचाई और दोनों भवनों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। अथवा भूमि के एक बिंदु P से एक दस सेंटीमीटर ऊंचे भवन का शिखर का उन्नयन कोण तीस अंश है। भवन के शिखर का एक ध्वज लहराया गया है। P से ध्वज पर शिखर का उन्नयन कोण पैंतालीस अंश है। ध्वज दंड की लंबाई और बिंदु P के भवन की दूरी माप कर लिखिए। तो दोस्तों, पेपर यहीं पर ख़त्म होता है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगले वीडियो को पाने के लिए, और वीडियो को लाइक कीजिए और अपने कम से कम पाँच दोस्तों में शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।